चले बढ़ते हैं अगली ख़बर की ओर देश के बारा राज्यों में बिजली जो है वो गुल हो रही है जैसे जैसे गर्मी बढ़ती जा रही है बिजली संकट और भी गहराता जा रहा है यूपी से लेकर राजस्थान तक की अगर बात करे और हर्याणा से पंजाब तक की बा रही है रिपोर्ट दिखाते हैं राजस्थान और पंजाब है यह वो राज्य हैं जहां डिमंड के मुताबिक बिजली मिल ही नहीं रही है उत्तर प्रदेश में मांग है 2000 मेगावाट के आज पास अभी 18000 मेगावाट ही मिल रही है यूपी सरकार ने इस हालात को भाप लिया है कोईले की कमी ना रहे इस पर च सतत समबाद बनाए रखे अब उत्तरा खंड के हालात को देखिए राज्य में बिजली उत्पादन भी होता है बावजूद इसके संकट बरकरार है सालाना मांग है 2468 मेगावाट आप उर्ती हो रही है 1320 मेगावाट उत्तरा खंड की सरकार भी संकट को टालने के लिए सकती बरतनी शुरू कर दी है लेकिन जितनी बिजली की मांग है उतनी मिल नहीं रही है जार्खंड में तो हालात ऐसे बन गए हैं कि अब इसके खिलाफ लोगों ने आवाज उठानी शुरू कर दी है क्रिकेटर महेंदर सिंधोनी की पत्नी साक्षी धोनी ने त्वीट कर दिया है कि जार्खंड के एक टैक्स पेर के रूप में सिर्फ यह जानना चाहते हैं कि जार्खंड में इतने सालों से बिजली संकट क्यों है चारखंड के बाद पंजाब चलिए जहां कई थर्मर प्लांट फिलाल कोईले की भारी कमी से जूज रहे हैं फिर विजली की देकत ने लोगों की परिशानी अलग से बढ़ा दी कि केजरी वाल को 24 गंटे विजली देनी आती है अन्य देखो कोई तारी नहीं ना बची जो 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 24 गंटे फ्री विजली देनी आती है वो पतंदरा 24 गंट है जो तिन कंट या दिया फ्री ते आप पे होगी इससे अलग हर्याना और राजस्थान में भी हालात खराब हो रहे हैं हर्याना में 40 प्रितिशत उतपादन कम हो गया है क्योंकि बिजली की कमी के कारण फैक्ट्रियां बंध हो रही है राजिस्तान में 31% बिजली की डिमांड बढ़ गई है अलाकि इस संकट को केंदर की सरकार मानने से इंकार कर रही है ना तो कोईले की कोई दिक्कत बताई जा रही है ना ही बिजली की लेकिन सच यही है कि देश में गर्मी के महीने में बिजली की दिक्कत सबसे बड़ी समस्याओं में से एक है विरो रिपोर्ट ताइमस नाव नौभारत